नमस्कार दोस्तों, a very good evening to all of you. Welcome to civilstap Himachal. Civilstap Himachal के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। मेरा नाम है रोहित और आज की हमारी क्लास के अंदर स्टूडेंट्स हम डिस्कस करेंगे the daily current affairs of today, that is 26th of March 2024। 26 मार्च 2024 के महत्वपूर्ण current affairs को हम हमारी आज की क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे। सो, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे जुड़ चुके हैं सबको गुड इवनिंग, नमस्कार एंड प्लीज एक बार कंफर्म कर देना कि मेरी आवाज आप लोगों तक प्रॉपर आ रही है, स्क्रीन आप लोगों को प्रॉपर विजिबल है। Current affairs की हमारी क्लास सोमवार से लेकर शनिवार तक शाम सवा छह बजे होती है, जिसके अंदर हम डेली के इंपॉर्टेंट current affairs को कवर करते हैं। चलिए बढ़ेंगे आगे, आज के आज के इंपॉर्टेंट current affairs को भी डिस्कस करेंगे और देखते हैं सबसे पहले। और देखिए current affairs की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हिमाचल प्रदेश एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, नायब तहसीलदार, Allied, patwari, sub inspector, JOIT, JO accounts और हिमाचल प्रदेश स्टेट कोऑपरेटिव बैंक हो, इन सभी को लेकर civilstap अपने नए बैचेस लेकर आ रहा है। अगर आप किसी भी बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक कर सकते हैं या फिर आप हमारी एप्लीकेशन civilstap Himachal को भी अपने मोबाइल फोन के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। चले बढ़ेंगे आगे और डिस्कस करेंगे यहाँ पर आज के इंपॉर्टेंट current affairs को और देखते हैं कि आज के हमारे इंपॉर्टेंट current affairs क्या कहते हैं। तो सबसे पहले current affairs की बात करूंगा, that is world tuberculosis day, यानी कि वर्ल्ड टीबी डे। देखिए टीबी एक बीमारी है, टीबी एक डिसीज है जो कि माइकोबैक्टीरियम की वजह से होता है। हमारी बॉडी के अंदर एक बैक्टीरिया आता है जिसको हम माइकोबैक्टीरियम कहते हैं, उसकी वजह से हम एक बीमारी हो जाती है जिसको ट्यूबरक्लोसिस बोला जाता है। ट्यूबरक्लोसिस सीधा हमारे लंग्स को इन्फेक्ट करता है और वहां पर जाकर सीधा अटैक करता है। जिस व्यक्ति को ट्यूबरक्लोसिस नामक डिसीज होता है उसके लिए खाना पीना और न्यूट्रिशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और यहाँ पर हम बात करेंगे वर्ल्ड टीबी डे की। तो वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे जो है वो हर साल ऑब्जर्व किया जाता है 24 मार्च को। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च को हम हर साल वर्ल्ड टीबी डे ऑब्जर्व करते हैं। वर्ल्ड टीबी डे को ऑब्जर्व किया जाता है एवरी ईयर, हर साल हम इसको ऑब्जर्व करते हैं। देखिए इसकी शुरुआत जो है वो 24 मार्च 1882 को होती है, जब यहाँ पर रॉबर्ट कोच जो है, रॉबर्ट कोच जो है इन्होंने वो बैक्टीरिया खोज लिया जिसकी वजह से टीबी होता है। जब इन्होंने बीमारी की जड़ पकड़ ली कि ये बैक्टीरिया बॉडी में आने की वजह से ये ट्यूबरक्लोसिस नामक डिसीज जो है होने वाला है। तो डिसीज के लिए अवेयरनेस को रेज करते हुए एक दिन ऑब्जर्व किया जाता है जिसको हम कहते हैं world tuberculosis day. World tuberculosis day इसको बोला जाता है। क्लियर? किसी को कोई सवाल, किसी को कोई डाउट है तो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। इसके साथ साथ अगर मैं थीम की बात करना चाहूँ तो 2024 का दोस्तों थीम है वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे का, yes we can end TB, yes we can end TB. और इसी के साथ साथ जो आपको ध्यान में रखना है, 1983, 1983 के अंदर पहली बार वर्ल्ड टीबी डे को ऑब्जर्व किया गया था, वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे को ऑब्जर्व किया गया था। इसके साथ साथ भारत देश के अंदर प्रधानमंत्री टीबी मुक्त टीबी मुक्त भारत अभियान चल रहा है। इसके साथ साथ इसको मैं निक्षय पोषण योजना भी कहता हूँ, निक्षय पोषण योजना। अब निक्षय पोषण योजना की शुरुआत 2018 में हुई थी। इसका मेन लक्ष्य जो भारतवर्ष के अंदर है, 2018 में इसकी शुरुआत की गई थी। हमारे जो टीबी पेशेंट्स होते हैं उनको पाँच सौ रुपये प्रति माह देना, उनको पाँच सौ रुपये प्रति माह देना। अब पाँच सौ रुपये देकर क्या होता है, ताकि ये न्यूट्रिशियस फूड खरीद सके, अपने लिए अच्छा बेहतर खाना खरीद कर खा सके, इस वजह से इनको पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। तो yes we can end TB ये थीम यहाँ पे रखा गया और वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे जो है वो ऑब्जर्व किया गया। I think सबको समझ में आ गया होगा। किसी भी स्टूडेंट को किसी तरह का कोई सवाल लग रहा है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर पूछें। चलिए हम बढ़ेंगे अपने अगले करंट अफेयर की तरफ। अगला करंट अफेयर क्या कहता है, vote from home. Vote from home, देखिए अभी हमने कुछ दिन पहले ही पढ़ा था कि बैलेट पेपर से वोटिंग को अप्रूवल दिया गया है, बट मैं आपको यहाँ पर बता दूं वोट फ्रॉम होम इसी के साथ साथ एक फीचर है। अब वोट फ्रॉम होम की बात करें तो हमारे जो डिसेबल पर्सन है, पर्सन विद डिसेबिलिटीज, या फिर ऐसे लोग हैं जिनकी आयु पचासी साल से ज्यादा है, ऐसे लोग हैं जिनकी आयु पचासी साल या उनसे भी ज्यादा है, ऐसे लोग वोट फ्रॉम होम का फीचर जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दो लोगों के लिए बेसिकली इसको लॉन्च किया गया है, पर्सन विद डिसेबिलिटी और 85 से अबव वाले। तीसरी चीज जो इससे आती है, मीडिया पर्सन जो कि वोट की रिकवरी, वोट्स का कवरेज कर रहे हैं और वो वोट देने नहीं जा सके, वो भी यहाँ पर वोट फ्रॉम होम का फीचर इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नया आता है, नेक्स्ट फीचर है हमारा worker from the essential service. जो ऐसे वर्कर्स हैं जो एसेंशियल सर्विसेज के साथ जुड़े हुए हैं, पेट्रोल के साथ या हेल्थ सर्विसेज के साथ, एजुकेशन के साथ, वो भी यहाँ पर वोट फ्रॉम होम में वोट कर सकते हैं। और service voters, service voters job वाले कर्मचारी जो हमारे किसी फोर्सेज में, सीआरपीएफ्स में जॉब वगैरह करते हैं, वो अपना वोट फ्रॉम होम के चलते हुए वोटिंग कर सकते हैं। सबसे पहले फॉर्म डाउनलोड करना होता है बारह डी, उसके बाद जो है आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की वेबसाइट पे जाकर कर सकते हो, district election commissioner office of parliamentary constituency की वेबसाइट से आप कर सकते हो। उसके बाद आपने एप्लीकेशन फाइल करना है पाँच दिन के अंदर अंदर, ठीक है, जब इलेक्शन है डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर के ऑफिस के अंदर। दो पोलिंग ऑफिशियल्स, एक वीडियोग्राफर, एक सिक्योरिटी पर्सन जो है वो आपके घर जाएगा और देखेगा आ, कि आप बैलेट पेपर से वोटिंग कर रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, और वोटर को बता दिया जाएगा कि मैसेज करके कि उसकी वोटिंग का टाइम कब है, यानी कि जो सिक्योरिटी पर्सन है और वीडियोग्राफर है ये कब इनके घर पे आने वाले हैं, वो आपको पहले ही बता दिया जाएगा कॉल पे या मैसेज पे, पहले ही बता दिया जाएगा कॉल पे या मैसेज के ऊपर। चलिए दोस्तों अगला करंट अफेयर बात करेंगे उषा मेहता जी की। उषा मेहता, इनको रेडियो बैन बोला जाता है। इनको क्या बोलते हैं हम भारत देश के अंदर? रेडियो बैन बोलते हैं।
इनको रेडियो बैन बोला जाता है, ये बात हमेशा ध्यान में रखना है। और ये हैं उषा मेहता। अब उषा मेहता जी की बात करें तो इनका जन्म गुजरात में होता है 1920 में, 25 मार्च को इनका जन्म हुआ था, 25 मार्च 1920 को। और ये गांधी जी की बहुत बड़ी भक्त थी। 1928 के अंदर जब साइमन कमीशन भारत आया तो उसके खिलाफ जो प्रोटेस्ट हुआ था जिसमें लाला जी मारे गए थे, ये भी उस प्रोटेस्ट में शामिल थी, ये भी उस प्रोटेस्ट में शामिल थी। और मैं आपको बता दूं फोर्टीन ऑफ अगस्त 1942 को ये और इसके कुछ एसोसिएट्स ने मिलकर सीक्रेट कांग्रेस रेडियो बनाया था, secret Congress radio quit India movement के चलते हुए। और उसके बाद आगे बात करें तो इन्होंने एक रेडियो स्टेशन चलाया था जो कि ऑल इंडिया रेडियो पे बजा 27 अगस्त को, 27 अगस्त को। क्लियर हुआ स्टूडेंट्स, किसी को कोई सवाल? चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इंडिया का पहला न्यूक्लियर एनर्जी समिट, इंडिया का पहला न्यूक्लियर एनर्जी समिट, इंडिया का नहीं बोलूंगा, दुनिया का सबसे पहला न्यूक्लियर एनर्जी समिट, समिट अभी ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसके अंदर भारत की तरफ से भारत के आ, कुछ नुमाइंदों को पार्टिसिपेट किया गया। बट अगर मैं दुनिया लेवल की बात करता हूँ जब इसको ऑर्गेनाइज किया गया तो देखिए बेल्जियम के जो प्राइम मिनिस्टर हैं अलेक्जेंडर डी क्रू और जो डायरेक्टर जनरल है हमारे इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के राफेल मैरियानो ग्रॉसी, इन दोनों ने मिलकर पहला न्यूक्लियर एनर्जी समिट जो है ब्रुसेल्स के अंदर ऑर्गेनाइज किया, ब्रुसेल्स के अंदर ऑर्गेनाइज किया। ये बात हमेशा ध्यान रखेंगे। ये जो समिट है किस प्रोग्राम के तहत होती है, इसको बोलते हैं atom for atoms for net zero, atoms for net zero international atomic energy agency का टारगेट है ये। और एटम्स फॉर नेट जीरो जो है एक इनिशिएटिव जो कि लॉन्च किया गया नेट जीरो कार्बन एमिशन को अचीव करते हुए, इसको कॉप 27 पे लॉन्च किया गया था। और ये इनिशिएटिव जो है ये डिसीजन मेकर्स को data driven energy scenario modelling करके देता है। सो डीकार्बनाइजेशन की तरफ हमारा पहला कदम आगे रखते हुए हमें इसे लॉन्च किया गया है। किसी भी स्टूडेंट को कहीं पे कोई सवाल है, कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, आप पूछ सकते हो दोस्तों, आप पूछ सकते हो। क्लियर? और अगर मैं बात करता हूँ फर्दर न्यूक्लियर एनर्जी क्या होती है, तो न्यूक्लियर एनर्जी एक ऐसी एनर्जी होती है जो कि न्यूक्लियस से निकलती है। जो क्या होता है न्यूक्लियस, क्या होता है, एटम का जो कोर होता है उसे न्यूक्लियस कहते हैं, जो कि प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन से बना होता है। और अगर बात करता हूँ 440 न्यूक्लियर रिएक्टर्स जो दुनिया भर में ऐसे हैं जहां पर लो कार्बन एनर्जी जो है वो एक क्वार्टर लेवल पे ही है। और अगर 60 रिएक्टर्स कंस्ट्रक्शन में है, सो जहां पर 110 जो है स्टोरेज एक सौ दस जो है प्लानिंग स्टेज हम पहुंच चुके हैं एशिया के अंदर, ये यहाँ पर फिक्स रखा गया है। और चाइना जो है दोस्तों, इसका जो न्यूक्लियर एनर्जी का शेयर है वो 10% हो जाएगा 2035 तक और 18% हो जाएगा 2060 तक। ये टारगेट यहाँ पर फिक्स किया गया है। एक बार जितने भी स्टूडेंट्स क्लास देख रहे हैं एक बार बता दीजिए, फिर हम भारत की बात कर रहे हैं आगे। जितने भी स्टूडेंट्स जुड़े हैं एक बार बता दीजिए क्या आपको समझ में आ रहा है?
अब इंडिया की बात करें तो इंडिया का पहला commercial nuclear power nuclear power plant Pahulgarh से बना है। तारापुर ऑफर्स ने यहाँ, तारापुर ने एक रिलायबल एनर्जी जो है दो किलो वा, किलोवाट आवर का lower than solar energy tariff भी देख रखा है। और अगर बात करें न्यूक्लियर पावर की तो न्यूक्लियर पावर पावर से सिर्फ 1.6 परसेंट ही इंडिया के अंदर रिन्यूएबल एनर्जी जनरेट होती है। इंडिया का जो न्यूक्लियर प्लांट्स है रिलायबल रिलायबल एनर्जी जो है कॉम्पिटिटिव प्राइसेस पर देता है कोल और सोलर को लेकर। और चैलेंजेस जो यहाँ पर आते हैं वो आते हैं stigma, regulation, project overruns, limits adoption, ये सब यहाँ पर देखा जाता है। चलिए नेक्स्ट हमारा जो करंट अफेयर है दोस्तों, ये है नेत्रावती रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट। अब नेत्रावती को लेकर एनजीटी की कुछ गाइडलाइंस आती है। एनजीटी क्या है दोस्तों? National green tribunal. National green tribunal है, ट्रिब्यूनल यानी कि एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है। और इंडिया में ट्रिब्यूनल्स को लेकर जो अमेंडमेंट आई थी वो थी फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1976 का, जिसके चलते हुए हमने ट्रिब्यूनल्स को एड ऑन किया। ट्रिब्यूनल्स पहले नहीं थे। हमारे पास दो तरह के ट्रिब्यूनल्स है, आर्टिकल 323 ए में एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स और आर्टिकल 323 बी में tribunal for other purposes, tribunal for other purposes. तो ये ट्रिब्यूनल फॉर अदर पर्पसेस के चलते हुए हमारा जो नेत्रावती रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट है ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि एनजीटी के प्रिंसिपल बेंच ने बोला है कि नई दिल्ली के अंदर जो भी नेत्रावती वाटर फ्रंट है, प्रोमेनेड को, प्रोमेनेड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को लेकर मैंगलोर के अंदर, that is very very important. और नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो है इसने इंपॉर्टेंस जो है देखी है एनवायरमेंटल और सोशल इश्यूज की इस प्रोजेक्ट को लेकर। National green tribunal, national green tribunal, clear. चलिए, और नेत्रावती रिवर प्रोजेक्ट जो है ये बहुत ज़्यादा फेमस है अर्बन डेवलपमेंट को लेकर, क्योंकि यहाँ पर अर्बन डेवलपमेंट जो है बहुत ज़्यादा की गई है। क्लियर। चलिए आगे बात करेंगे दोस्तों मदरसे की। देखिए मदरसा क्या होता है, जहाँ मुस्लिम बच्चे पढ़ते हैं, जैसे बाकी बच्चे स्कूल जाते हैं, मुस्लिम के बच्चे जहाँ पढ़ने के लिए जाते हैं उसे मदरसा बोलते हैं। और उत्तर प्रदेश के अंदर जो मदरसा एजुकेशन एक्ट है 2004 का, मदरसा एजुकेशन एक्ट है 2004 का, वो इंटरवीन आता है। और यहाँ पर इलाहाबाद हाई कोर्ट क्या कहता है, इलाहाबाद हाई कोर्ट कहता है कि ये जो मदरसा एजुकेशन एक्ट है आपका, ये एक्ट अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, असंवैधानिक है। ये यहाँ पर बता दिया गया, Madrasa education act of 2004 is unconstitutional, ये असंवैधानिक है। अब देखिए कोर्ट ने ये देखा कि जो एक्ट प्रिंसिपल ऑफ सेकुलरिज्म को वायलेट कर रहा है या फिर बहुत सारे अदर आर्टिकल्स को भी वायलेट कर रहा है, चाहे वो आर्टिकल 14 है, 21 है, 21 ए है। सो यहाँ पर कोर्ट जो है इसने देखा कि ये जो एक्ट है ये सेक्शन 22 को भी कॉन्ट्रावीन करता है, that is of university grant commission act of 1956।
और इंडिया के अंदर, Indian state of Uttar Pradesh के अंदर जब कोई कोर्ट है उसको डायरेक्शन दिए गए हैं कि स्टेट गवर्नमेंट जो है ये रेगुलर स्कूल एजुकेशन जो है स्टूडेंट्स को देगी जो कि मदरसा में एनरोल किए हुए हैं। अब देखिए ये जो लॉ है ये मदरसा को कहता है कि तुम शिक्षा दोगे अरेबिक में, उर्दू में, पर्शियन में, इस्लामिक स्टडीज़ में, तिब, तिब लॉजिक में, फिलोसफी में, और या बाकी किसी ब्रांच में जाकर अगर तुम ऐसा कोई इनिशिएटिव लेते हो, क्लियर। सो यहाँ पर मदरसा एजुकेशन के अकॉर्डिंगली ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, यानी कि मदरसा के अंदर जो बच्चों को सिर्फ इस्लाम पढ़ना सिखाया जाता है, यहाँ पर डाइवर्सिफिकेशन बहुत ज़रूरी है। बच्चे को सिर्फ इस्लाम पढ़ना मत सिखाइए, बच्चे को बाकी चीज़ें भी सिखाइए। ये यहाँ पर मदरसा एक्ट सिंपली मदरसा एक्ट था, तो मदरसा एक्ट को लेकर यहाँ पर हाई कोर्ट ने उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करते हुए फैसला ले दिया। क्लियर? क्योंकि कोर्ट क्या कहता है, ये आर्टिकल 14, 15, 21 ए, ठीक है, इन तीनों की वायलेशन है, इन तीनों की क्या है, वायलेशन है। और 16,513 मदरसे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, 560 जो है इनको सरकार से ग्रांट मिलती है। देखिए एजुकेशन जो है, शिक्षा जो है, क्लियर, एजुकेशन जो दोस्तों आती है, ये हायर एजुकेशन की मैं बात करता हूँ, हायर एजुकेशन यूनियन लिस्ट में आती है, हायर एजुकेशन, क्लियर, ये बात ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है India's outlook for next fiscal positive. अब नेक्स्ट फिस्कल की बात करता हूं, यानी कि ये जो अभी फाइनेंशियल ईयर आने वाला है, ठीक है, इसको लेकर, भारत को लेकर जो अगली रिपोर्ट है केंद्र सरकार की, फाइनेंस मिनिस्ट्री की रिपोर्ट है ये, वो पॉजिटिव है। और यहाँ पर इंडिया आउटलुक को लेकर अभी क्या पैरामीटर्स कहते हैं, अभी कहते हैं कि जो फाइनेंशियल ईयर आपका अभी चल रहा है इसके अंदर इंडिया 8% ग्रो करेगा, इसके अंदर इंडिया 8% की ग्रोथ लेकर आएगा। ये बात क्लियरली समझ लीजिए। चलिए, साथियान गणेशकरण जो है इनको मिलता है पहला world TT feeder title, world TT feeder title, यानी कि टेबल टेनिस के बहुत अच्छे प्लेयर हैं ये साथियान गणेशकरण, तो इनको मिलता है खिताब। क्या इन्होंने मैन सिंगल टाइटल यहाँ पर जीता है। और साथियान जो है 103वें नंबर पर आते हैं दुनिया भर के अंदर। और अगर मैं बात करूंगा all India women, all India mixed double final की, सो यहाँ दिया चिथाले और मनुष शाह जो है ये टॉप पे आते हैं, मानव ठक्कर और अर्चना कामत को हराकर।
क्लियर हुआ? किसी को कोई सवाल, किसी को कोई डाउट, किसी को कोई कंफ्यूजन? तो यह मैं आपको बता दूं कि ये जो फीडर सीरीज है ये बेरूत लेबनान के अंदर इनोग्रेट की गई है। बेरूत लेबनान के अंदर इसको इनोग्रेट किया गया। हाँ जी, क्लियर हुआ? तो यहाँ पर आज के Current Affairs को अभी हमने कवर कर लिया है। अभी हम एमसीक्यूज की तरफ मूव ऑन करेंगे। सो जितने भी हमारे एमसीक्यूज हैं इनको कवर करेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें एमसीक्यूज को लेकर आती हैं एमसीक्यूज को कवर करने वाले हैं हम। तो पहला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, आप लोग भी आंसर करें। ये सवाल क्या कहता है और आंसर आप सभी को करना है। देखते हैं यहाँ पर कौन सही आंसर करने वाला है। वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे हर साल 24 मार्च को होता है, इसके लिए अवेयरनेस के लिए। थीम जो रहती है इसकी yes we can end TB. उसके बाद निक्षय पोषण योजना की बात कर लेते हैं। तो निक्षय पोषण योजना जो है इसे 2020 में लॉन्च किया गया था by the ministry of health and family welfare. और यही निक्षय पोषण योजना कहती है कि हर एक ट्यूबरक्लोसिस पेशेंट जो है इसे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर दिया जाएगा पंद्रह सौ रुपये प्रति महीने का न्यूट्रिशनल नीड्स के लिए। अब देखिए पहली स्टेटमेंट थी करेक्ट है, सेकंड करेक्ट है, तीसरी गलत है, 2018 में दिया गया और 1500 नहीं मिलेगा, सिर्फ 500 रुपये मिलेगा, सिर्फ 500 रुपये मिलेगा। इस वजह से ऑप्शन ए जो है पहले दो सही है, हमारा राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। अगला सवाल देखते हैं क्या कहता है। On 8th of August 1941, the historic Quit India Resolution was passed during the All India Congress Committee meeting in Mumbai. Usha Mehta was conferred the Padma Vibhushan, one of the India's highest civilian honor in 1998. On 12th of November 1942, ये जो पुलिस जो है इन्होंने रीड किया था रेडियो पे, रेडियो स्टेशन पे वंदे मातरम बजते हुए, यहाँ पर वंदे मातरम चल रहा था और मेहता और कुछ और लोगों को अरेस्ट कर लिया था। और अगर मैं बात करता हूँ आठ साल की, तो आठ साल की उम्र में 1923 में ये प्रोटेस्ट में हिस्सा ले बैठी थी, जो कि यहाँ पर साइमन कमीशन के खिलाफ चलाया जा रहा था। तो यहाँ पर आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सा इनकरेक्ट है। देखिए पहले स्टेटमेंट की बात करता हूँ, गलत, ठीक है, पहला गलत है क्योंकि ये 8 अगस्त 1942 को हुआ। दूसरे स्टेटमेंट की बात करता हूँ, ये करेक्ट है। तीसरे की बात करता हूँ, ये भी करेक्ट है। और चौथा जो है ये भी गलत है क्योंकि साइमन कमीशन 1928 में था। दूसरा और तीसरा सही है, ऑप्शन बी सही है। चलिए अगला सवाल देखेंगे। पहला न्यूक्लियर एनर्जी समिट जो है ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ बेल्जियम के द्वारा को चेयर किया गया along with the director general of International Atomic Energy Agency.
नेत्रावती रिवर जो है ये वेस्टर्न घाट से निकलती है बैंगरा वाली के फॉरेस्ट वैली से, और येलनार घाट्स ऑफ कुद्रेमुख रेंज की तरफ आगे बढ़ती है चिकामागुलुरु डिस्ट्रिक्ट ऑफ तमिलनाडु के अंदर। और इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो लखनऊ बेंच है उसने बताया कि यूपी बोर्ड ऑफ मदरसा जो है एजुकेशन एक्ट 2004 का ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। सो यहाँ पर तीन स्टेटमेंट मेरे पास आती हैं और यहाँ पर मेरा सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, फर्स्ट और थर्ड करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी मेरा राइट आंसर हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि ये तमिलनाडु में नहीं कर्नाटका में है, ये कर्नाटका के अंदर है, तमिलनाडु के अंदर नहीं है। ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, पेरिस जो है इसने फर्स्ट एवर फ्रांस समिट को होस्ट किया। प्रिंसिपल बेंच जो है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का ये नई दिल्ली के अंदर है और इनिशिएटेड एक्शन जो है नेत्रावती वाटरफ्रंट डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के भुवनेश्वर के अंदर चले। और इस कोर्ट ने ये देखा कि सिलेबस जो है 10वीं और 12वीं क्लास का मदरसा के अंदर ये इनकंसिस्टेंट है with the right to education and constitution. देखिए पहली बात, न्यूक्लियर एनर्जी समिट जो है ब्रुसेल्स बेल्जियम में हुई है, इस वजह से ये गलत हो जाएगा। और एनजीटी का जो प्रिंसिपल बेंच है ये नई दिल्ली के अंदर है और भुवनेश्वर के अंदर भी इसको बनाया जा रहा है। और कोर्ट ने सिलेबस जो है 10 से 12 का, ठीक है, कोर्ट ने क्या बोला कि the syllabus of class tenth and twelve in madrasas is inconsistent with the right to education of the constitution. अब यहाँ पर अगर मैं देखता हूँ तीन स्टेटमेंट, देखो मेरी पहली स्टेटमेंट गलत थी, ठीक है, अब इसके बाद मेरी जो दूसरी स्टेटमेंट है ये भी गलत है, तीसरी करेक्ट है, क्योंकि यहाँ भुवनेश्वर नहीं बेंगलुरु आना चाहिए था, जिस वजह से ऑप्शन ए मेरा राइट आंसर है। पहला और दूसरा दोनों गलत है, पहला और दूसरा दोनों गलत है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। The Nuclear Energy Summit is an initiative in collaboration with the International Atomic Energy Agency, Atoms for Net Zero program. National Green Tribunal has been established under the National Green Tribunal Act 2010. 2010. इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ, to be recognized by the board, a madrasa must be established as a min-, Muslim minority institutions where every student studies Islam in every class to be promoted. अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको तीनों की तीनों स्टेटमेंट्स करेक्ट नजर आ रही हैं, नहीं, यस, सो यहाँ पर आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी थी। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको तीनों की तीनों स्टेटमेंट्स करेक्ट नजर आ रही है, यहाँ पर थोड़ा सा कुछ गलती हुआ होगा। To be recognized by the board of madrasa must be established as a Muslim minority institution where every student studies Islam in every class to be promoted. So option D यहाँ पर राइट आंसर आना चाहिए था।
Option D. चलिए, the vote from home facilities reserved from person with disability and senior citizens. And the form 12D has to be filled and submitted within 5 days of notification of the polling date. Both are correct. दोनों के दोनों सही है। So it means option C is correct. As per the finance ministry report, what will be the GDP growth rate of India in financial year 24? Financial year 24 में फाइनेंस मिनिस्ट्री की रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली जीडीपी कितना रहने वाला है? जीडीपी यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, सकल घरेलू उत्पाद कितना देखने को मिलेगा? ये मिलेगा एट परसेंट, आठ प्रतिशत, आठ प्रतिशत। क्लियर? चलिए अगला सवाल। साथियान ज्ञान शेखरन जो है इन्होंने इतिहास बनाया है, ये पहले भारतीय बने हैं जिन्होंने मेन सिंगल टाइटल जीता है डब्ल्यूटीटी फीडर सीरीज इवेंट के अंदर, बेरूत लेबनान के अंदर। सो कौन से खेल में यह संबंधित है? टेबल टेनिस, बहुत बढ़िया, टेबल टेनिस। चलिए तो स्टूडेंट्स ये था आज का हमारा Current Affairs का क्लास प्लस MCQ सेशन। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको सब कुछ समझ में आया होगा। किसी भी स्टूडेंट को कहीं पे कोई सवाल, कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन रहा हो, you can ask in the comment section, आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much students, have a good day, thank you.